रौनकपुर नाम का एक छोटा सा गांव था। गांव में सारे प्रकार की सुख सुविधा थी और सारे लोग बड़े ही खुशहाली से अपना जीवन बिताते थे। खेती गांव वालों का मुख्य व्यवसाय था। गांव वालों का पूरा जीवन खेती पे निर्भर था और ऐसे ही यह कि लोगों की दिनचर्या चलती थी। एक बार अचानक से गांव में सूखा पड़ जाता है। बारिश ना होने के कारण गांव में पानी की कमी होती है। सारे गांव वाले परेशान होते हैं। रामू घर आता है और अपनी पत्नी से कहता है,
शांता गांव में सूखा पड़ने के कारण सारी अनाज सूख गई है और थोड़ी बहुत बची है वो भी कुछ अच्छी नहीं है।
हाँ जी, अभी तो सिर्फ पीने तक का पानी बचा है। खेतों को कहाँ से पानी देंगे? हमें मुखिया जी के पास जाना पड़ेगा और बात करनी पड़ेगी।
हाँ, सारे लोग मिलकर जाएंगे और इसका हल निकालेंगे। मुखिया जी, गांव में सूखा पड़ने के कारण फसल खराब हो रही है और अभी हमारे पास सिर्फ पीने तक का पानी है।
हमारी फसल हमारे बच्चे की तरह है, हम उसे छोड़ नहीं सकते।
हाँ दादा, आप ठीक कह रहे हो। मैंने कल ही पास की गांव वालों से बात की, लेकिन उनका भी यही हाल है। अब तो सभी भगवान के हाथ में है।
दिन ब दिन फसल की हालत खराब होती जा रही थी और उसे देखकर किसान भी चिंता में पड़ गए थे। खराब पानी के कारण मीणा बीमार पड़ती है। मीणा ही नहीं बल्कि और लोग भी बीमार पड़ते हैं। ये देखकर रामू दुखी होता है और बोलता है,
मुझे कुछ करना पड़ेगा, नहीं तो हमारे फसल के साथ हमारा परिवार भी हमें गंवाना पड़ेगा।
रामू चिंता में चलते चलते गांव के बाहर आता है। तभी उसे एक कुआं दिखता है। रामू को उस कुआं से पानी की आवाज आती है।
अरे, इस कुएं पे किसी की ध्यान ही नहीं गया। चलो देखते इसकी हालत क्या है।
रामू कुएं के पास जाता है और देखा कुआं में पानी की धार चल रही थी। उसे उसे देखकर रामू खुश होता है।
देख कर रामू खुश होता है।
रामू बोलता है,
इसे और खोदूंगा तो और पानी आएंगे।
रामू बड़ी मेहनत से उस कुएं को खोदता है और उसमें पानी बढ़ जाता है। रामू पूरे गांव वालों को बुलाता है और उन्हें कुएं के पास ले जाता है।
देखो, इस कुएं में पानी है और इतना है कि हमारे पीने के साथ फसल को भी दे सकते हैं। हमारे साथ बाजू के गांव वाले भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं।
ये सुनकर सब लोग खुश होते हैं और रामू की तारीफ करते हैं।
चलो अच्छा हुआ, कम से कम इस साल को तो हम आराम से निकल ही लेंगे।
कुछ ही दिनों बाद खेतों में फिर से नई जान आती है और फसल खुशी से लहराने लगती है। ऐसे ही एनिमेशन एंड Moral stories के लिए चैनल को like, share, comment and subscribe करो।